नमस्कार, Capital TV का खास शो महाराष्ट्र फाइट्स देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सोनाली। आज बात करेंगे बीएमसी चुनाव को लेकर कांग्रेस में हो रहे घमासान की। क्या मुंबई महानगर पालिका का चुनाव कांग्रेस अकेले लड़ेगी या फिर Maha Vikas Aghadi की एकता कायम रहेगी? ये सवाल बार-बार उठ रहे हैं। बीएमसी का चुनाव अकेले लड़ने का ऐलान काफी दिनों से मुंबई कांग्रेस अध्यक्ष भाई जगताप करते आ रहे हैं। महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष Nana Patole भी बीएमसी इलेक्शन अकेले लड़ने की बात करते रहे हैं, लेकिन CM Shinde की बगावत के बाद जब से Shivsena दो गुटों में बटी है, तब से Nana Patole के सुर कुछ बदल गए हैं। कांग्रेस के लिए अकेले दम पर चुनाव लड़ने की मांग के पीछे क्या कारण है, आज इसी पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
राजीव जी, क्या कांग्रेस अकेले दम पर चुनाव लड़ पाएगी?
देखिए, ये सवाल अकेले दम पर चुनाव लड़ने की नहीं है। बेसिकली सवाल ये उठ रहा है कि अघाड़ी के अंदर ये बगावती सुर क्यों आने लगे।
जी।
बेसिकली कांग्रेस के अंदर दो गुट कैसे हो गए हैं। आखिरकार कांग्रेस के कुछ नेता अघाड़ी के साथ गठबंधन में, यानी कि एनसीपी और Shivsena का Uddhav Thackeray गुट के साथ गठबंधन के साथ बीएमसी चुनाव लड़ना क्यों चाहते हैं?
जी।
क्योंकि जब अघाड़ी की सरकार थी उस समय से ही ये बातचीत चल रही है कि क्या बीएमसी का चुनाव कांग्रेस अकेले लड़ेगी या फिर एनसीपी और Shivsena के साथ मिलकर लड़ेगी।
जी।
Shivsena के तरफ से हरी झंडी दिखा दी गई थी। Shivsena के उस समय जो तत्कालीन सीएम थे Uddhav Thackeray और अघाड़ी का नेतृत्व कर रहे थे दूसरी तरफ से शरद पवार, यानी कि ये दोनों नेता चाहते थे कि कांग्रेस इनके साथ ही चुनाव लड़े।
जी। जी। जी।
दोनों नेताओं ने बार-बार इस बात के लिए जिक्र भी किया कि अघाड़ी तीनों पार्टियां मिलके बीएमसी का चुनाव लड़ेगी। उस समय लग रहा था कि बीएमसी का चुनाव होने ही वाला है, लेकिन ये मामला आगे बढ़ गया, डिलिमिटेशन के कारण आगे बढ़ा, फिर कोटा के कारण आगे बढ़ा, ओबीसी कोटे की बात चली गई, फिर सुप्रीम कोर्ट में मामला गया और फिर जब चुनाव की बात होने लगी तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद जल्दीबाजी में चुनाव कराने की मांग होने लगी।
जी। जी।
और मानसून के कारण कि बारिश होती है तो मुंबई के हालात खराब हो जाते हैं, ऐसे में चुनाव कराना मुश्किल है। तो अब समय नज़दीक आ गया है, क्योंकि पहले से ये बातें चल रही थी कांग्रेस के अंदर कि अकेले ही चुनाव लड़ेगी, क्योंकि एनसीपी और Shivsena दोनों ही पार्टियों के अपने इंटरेस्ट हैं और कांग्रेस के अपने इंटरेस्ट हैं।
जी। जी।
एनसीपी प्रमुख शरद पवार बीएमसी में कोई कभी भी कोई कमाल नहीं कर पाए। मराठवाड़ा के क्षेत्रों में उनका ज़्यादा बेस है, लेकिन मुंबई में एनसीपी का बेस कमज़ोर है।
जी।
पिछले कई बीएमसी के चुनावों का रिकॉर्ड देखेंगे तो एनसीपी 10-15 सीटों पर ही सिमट के रह जाती है। ऐसे में शरद पवार को लग रहा था कि कांग्रेस और Shivsena के साथ गठबंधन में अगर उन्हें 30 से 40 सीटें भी मिलती है तो 25-30 सीटों पर जीत होती है।
जी।
यानी उस समय के जो सिचुएशन बन रहे थे उसके अकॉर्डिंग कि Shivsena का अपना आधार है मुंबई के अंदर, दूसरी तरफ कांग्रेस भी तीसरे नंबर की पार्टी बीएमसी में रही है हमेशा से।
जी।
पिछले चुनाव में भी पहले Shivsena सबसे बड़ी पार्टी रही, दूसरे नंबर पर भारतीय जनता पार्टी रही, जो पिछले चुनाव में भाजपा और Shivsena दोनों में दो सीटों का अंतर रहा।
जी।
उसके बाद कांग्रेस की ही पोजीशन रही है, 30 सीट 40 सीट वो लाती रही है।
जी।
लेकिन कांग्रेस का मानना है कि अगर हम अकेले चुनाव लड़ेंगे तो उसमें एनसीपी Shivsena के गठबंधन से ज्यादा फायदा होगा।
जी।
एनसीपी Shivsena गठबंधन करके चुनाव लड़े, दूसरे तरफ भारतीय जनता पार्टी रहे और तीसरे तरफ कांग्रेस है।
जी।
तो एनसीपी और Shivsena के गठबंधन के बावजूद कांग्रेस को जो उसका आधार है वो वोट तो मिलेगा ही और एंटी BJP वोट भी कांग्रेस को मिलने वाला है।
जी।
इसलिए कांग्रेस के नेता इस बात को लेकर बार-बार जिक्र भी कर रहे थे, डाटा भी पेश कर रहे थे और दो बार राहुल गांधी से मुलाकात भी हुई थी।
जी।
यही Nana Patole उस समय राहुल गांधी से मुलाकात किए थे और इन्होंने कहा था कि बीएमसी का चुनाव कांग्रेस को अकेले लड़ना चाहिए।
जी।
राहुल गांधी के तरफ से एक तरह से हरी झंडी भी मिली थी और उस समय चर्चा की जा रही थी कि बीएमसी का चुनाव जो होगा वो अघाड़ी के फूट का आधार बनेगा, क्योंकि एक तरफ आप सरकार बनाए हुए हैं, साथ में सरकार में काम कर रहे हैं, दूसरे तरफ जब उसी सरकार में मुंबई में चुनाव हो रहा है तो वहां पर तीनों अलग-अलग पार्टियां अलग-अलग चुनाव लड़ रही हैं।
जी। जी। जी।
तो इसको लेकर Shivsena की नाराजगी होगी, एनसीपी की नाराजगी होगी और कांग्रेस एक आधार बना रही है कि उस सरकार से बाहर निकले, क्योंकि कांग्रेस के नेताओं को यह लग रहा था कि Shivsena और एनसीपी ये दोनों गठबंधन करने के बाद कांग्रेस की स्थिति धीरे-धीरे कमजोर हो रही है।
जी।
कांग्रेस के पास Shivsena का वोट ट्रांसफर नहीं होगा। अगर गठबंधन करके चुनाव लड़ते हैं तो भी Shivsena के जो वोटर हैं, जो भी बेस वोटर Shivsena के हैं और जिन सीटों पर कांग्रेस को गठबंधन के प्रत्याशी के तौर पर गठबंधन की सीटें मिलेगी, उस सीट पर Shivsena के जो कार्यकर्ता हैं, वोटर हैं, वो कांग्रेस के बदले भारतीय जनता पार्टी को वोट देंगे।
जी।
तो ऐसी स्थिति में कांग्रेस को कोई फायदा नहीं होने वाला है। दूसरी तरफ एनसीपी को लग रहा था कि हमारे पास इतना बड़ा बेस नहीं है, अगर जो भी मिल जाए वो हमारे लिए काफ़ी है, तो इसलिए शरद पवार बार बार जोर दे रहे थे। अब कांग्रेस की जहां तक बात है तो उस समय से जो चल रहा था अब खुल के सामने आने लगा है, क्योंकि कांग्रेस ये नहीं चाहती है कि बीएमसी में चुनाव के दौरान कोई कंफ्यूजन इस बात का हो कि एक तरफ Shivsena हिंदुत्व की बात कर रही है, जो Uddhav Thackeray के गुट भी हैं, भले ही कितना भी सेकुलर नेचर बनाने की कोशिश Uddhav Thackeray करें, लेकिन चुनाव के दौरान उन्हें हिंदुत्व की बात करनी ही होगी, उन्हें मंच पर हिंदुत्व की चर्चा करनी ही होगी।
जी। जी।
और ये बार बार इस बात को दोहराते भी हैं कि भारतीय जनता पार्टी से गठबंधन टूटा है, उनका विचार नहीं बदला है। हालांकि विचार में बहुत सारे परिवर्तन हुए हैं, लेकिन उन्हें दिखाना तो पड़ेगा, मंच पर आके बताना पड़ेगा, लोगों को ये मैसेज देना पड़ेगा कि अभी भी उनका हिंदुत्व बचा हुआ है। अब ऐसे में कांग्रेस के लिए बड़ी समस्या हो जाएगी, क्योंकि मुस्लिम वोटर जो है वो कांग्रेस का साथ नहीं देंगे। ऐसी स्थिति में उनके साथ कंफ्यूजन हो जाएगा और उस गठबंधन के बदले दूसरे गठबंधन और दूसरी पार्टियां जो चुनाव लड़ती है, बीएमसी का समाजवादी पार्टी भी लड़ती है, छोटी छोटी दूसरी पार्टियां भी लड़ती है, और इस बार लगभग ये माना जा रहा है कि एआईएमआईएम भी चुनाव लड़ेगी ही, ओवैसी मैदान में कूदेंगे और बीएमसी में भी वो चुनाव लड़ने वाले हैं वहाँ के मुस्लिम वोटर को अपने साथ लाने के लिए। पिछले विधानसभा चुनाव में भी लड़ा, महाराष्ट्र में लोकसभा चुनाव भी लड़े और औरंगाबाद से एक सांसद भी बनवा के आए हैं, तो इसलिए उनकी महत्वाकांक्षा बढ़ी हुई है। उनको लग रहा है कि बीएमसी में भी ठीक ठाक मुस्लिमों का सपोर्ट उन्हें मिल जाएगा। तो ऐसी स्थिति में कांग्रेस पूरी तरह से कंफ्यूज है कि इन लोगों के साथ चुनाव लड़ते हैं तो जो मुस्लिम वोट हमें मिलती रही है वो भी मुसलमान एआईएमआईएम या समाजवादी पार्टी या दूसरी छोटी पार्टियों के साथ चले जाएंगे और इससे हमें नुकसान होगा। इसलिए बात इस स्तर पर चली गई है कि बीएमसी के चुनाव में साथ नहीं लड़ा जा सकता है, जबकि आगे आने वाले विधानसभा चुनाव की बात जब होगी तो उस समय चर्चा किया जाएगा कि क्या हो सकता है।
जी।
तो सवाल यहीं पर आके अटका हुआ है कि फैसला लेगा कौन।
जी।
आखिरकार ये जो चुनाव में जाने के पहले जो तकरार चल रहा है, इससे क्या कांग्रेस अघाड़ी से बाहर निकलने वाली है, या फिर एनसीपी प्रमुख शरद पवार कांग्रेस को फिर से अपने जाल में फंसा लेंगे और कोशिश करेंगे कि अघाड़ी तीनों पार्टियां कम से कम बीएमसी का चुनाव साथ में लड़ें। ये कंफ्यूजन का माहौल महाराष्ट्र में चल रहा है, अघाड़ी के बीच चल रहा है और कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व जो है वो भी इस बात के लिए कंफ्यूज है कि कांग्रेस इस मुद्दे पर एक नहीं है, कई गुट बने हुए हैं और कुछ लोगों का मानना कुछ और है, कुछ लोगों का मानना है कि हम भविष्य को देखें, आगे के चुनावों को देखें और इसलिए सेक्रीफाइस करें बीएमसी के चुनाव को, इन लोगों के साथ चुनाव लड़ना चाहिए।
जी। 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 जी।
तो ये स्थितियां लगभग वहां पर कंफ्यूजन का चल रहा है।
लेकिन क्या खड़गे जी इसको सॉल्व कर पाएंगे जो समस्या चल रही है आजकल कांग्रेस में?
देखिए, खड़गे जी अभी नए नए कांग्रेस के अध्यक्ष बने हैं, लेकिन कांग्रेस के अध्यक्ष बनने के बाद ऐसा लगता तो नहीं है कि Mallikarjun Kharge के हाथों में कुछ भी है।
जी। जी।
Mallikarjun Kharge एक मैसेंजर हैं, एक संदेशवाहक, कहीं भी उनके पास डिसीजन लेने का अधिकार नहीं है।
जी।
पिछले दिनों जब बीएमसी की बात हुई थी तो जैसा हम लोगों ने अभी बात की है कि Nana Patole गए थे, राहुल गांधी से मुलाकात हुई थी, सोनिया गांधी को चिट्ठी लिखी गई थी, ये सारी बातें हो चुकी थी कि बीएमसी के चुनाव हम लोग अकेले लड़ेंगे।
जी। जी।
राहुल गांधी ने उस समय बताया भी था कि आप लोग अकेले चुनाव लड़ने की तैयारी कीजिए, जब फैसला आएगा, चुनाव का नोटिफिकेशन जारी होगा तो उस समय तय किया जाएगा। अब राहुल गांधी ने जो कुछ इशारा किया है तो खड़गे उसी के इर्द गिर्द, उन इशारों के आसपास ही फैसला लेने की तैयारी करेंगे।
जी।
जब खड़गे वहां पर पहुंचेंगे, क्योंकि वो सोनिया गांधी, राहुल गांधी की सलाह के बिना कोई भी कदम उठा ही नहीं सकते, तो ऐसे में होगा क्या, वहां पर कांग्रेस के नेताओं के साथ बातचीत करेंगे, जो मुंबई कांग्रेस का लीडरशिप है उससे भी बात करेंगे और प्रदेश कांग्रेस कमेटी से भी बात करेंगे कि राय ली जाएगी कि हमें करना क्या चाहिए।
जी। जी। जी।
फिर वो सारे रिपोर्ट लेकर जो सुप्रीम हैं वहां पर कांग्रेस में, जिनके हाथों में पावर है, यानी आला कमान जिसे कहा जाता है, आला कमान का मतलब अध्यक्ष नहीं है।
जी।
पहले सोनिया गांधी थी इंटरिम अध्यक्ष, उससे पहले राहुल गांधी थे अध्यक्ष, तो वो भी आला कमान थे।
जी।
अभी भी जब खड़गे अध्यक्ष बन गए हैं तो भी वही लोग आला कमान हैं, यानी कि कमांड उनके हाथों में है।
जी।
तो हाई कमांड के पास ये रिपोर्ट सौंपेंगे और वहां से फिर इशारा किया जाएगा कि ये फैसला किसके हक में हो, कौन लोग क्या कह रहे हैं, डाटा क्या बताता है।
जी।
बीएमसी के चुनाव में गठबंधन करके चुनाव लड़ने से कांग्रेस को कोई फायदा हो सकता है या नहीं, क्योंकि कांग्रेस में अब इस बात के लिए चर्चा हो रही है कि कब तक भारतीय जनता पार्टी को हराने के नाम पर हम सेक्रीफाइस करते रहेंगे।
जी। जी।
अलग अलग स्टेट में ये चीज़ें देखी गई, जैसे दिल्ली के चुनाव में भी ऐसा हुआ था कि कांग्रेस ने लगभग सरेंडर कर दिया।
जी।
बड़े बड़े नेता, स्टार प्रचारक दिल्ली में विधानसभा चुनाव में प्रचार करने के लिए नहीं आए। राहुल गांधी, प्रियंका गांधी बहुत एक सीमित तौर पर कहा जाए तो उपस्थिति दर्ज कराने के लिए आए, क्योंकि इन लोगों को लग रहा था कि केजरीवाल भारतीय जनता पार्टी को हराएंगे और केजरीवाल के लिए मुश्किल हो जाएगा अगर कांग्रेस को वोट मिलता है।
जी। जी।
कांग्रेस को वोट काटने के लिए अगर ये लोग उतरते हैं मैदान में तो दिल्ली के मुसलमान कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच बच जाएंगे। तो ये जो सारे जगह पर जो लगभग ये चल रहा था वो परसेप्शन अब कांग्रेस बदलने की कोशिश कर रही है कि अब हमेशा सेक्रीफाइस करने के मूड में न रहो।
जी।
भारतीय जनता पार्टी जीतती है तो जीतने दो, ऐसा नहीं है कि उसको हराने के लिए दूसरे क्षेत्रीय पार्टियों को जिताए।
जी।
तो जो बीएमसी के चुनाव है उसमें इस बात के लिए भी चर्चा चल रही है कि अगर कांग्रेस को कोई फायदा होता है, उसकी सीटें बढ़ने की संभावना है, तो फिर अकेले चुनाव लड़ा जाना चाहिए।
जी।
ऐसा नहीं है कि शरद पवार को फायदा पहुंचाने, Shivsena के Uddhav Thackeray के गुट को फायदा पहुंचाने के लिए कांग्रेस पूरी तरह से सरेंडर कर दे कि नहीं, हम लोग इसी के साथ चुनाव लड़ेंगे, अघाड़ी के साथ चुनाव लड़ेंगे।
जी। जी। बहुत बहुत धन्यवाद राजीव जी बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो बीएमसी चुनाव को लेकर कांग्रेस दो गुट में बंट गई है। एक धड़ा Maha Vikas Aghadi की एकता कायम रखना चाहता है और दूसरा धड़ा अकेले चुनाव लड़ना चाहता है। ऐसे में Mallikarjun Kharge अगले महीने मुंबई दौरे पर आ सकते हैं। उन दोनों राय गुट के तर्क जाने के बाद ही कांग्रेस इस बारे में फैसला करने की स्थिति में होगी कि अघाड़ी की एकता कायम रखते हुए कांग्रेस चुनाव लड़ने जाएगी या फिर अकेले लड़ने का जोखिम उठाएगी। आज के हमारे शो में फिलहाल इतना ही। कल एक बार फिर महाराष्ट्र से जुड़ी बड़ी खबर के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।